नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी के लिए कुछ एक बेहद ही महतोपून जानकारियों को ले करके आईए आज हम सभी पलाश के फायदों के बारे में जानते हैं प्रकृती ने हमें बहुत कुछ दिया है मगर जब तक आपक किसी भी वनस्पत्य की जानकारी नहीं है तब तक वह वनस्पत्य आपके लिए व्यर्थ ही है लेकिन जब आप उसके सही गुनों को जान और पहचान जाते हैं तब आप कह उठते हैं अरे ये तो हमें पहले नहीं पता था इसी में से एक नाम है पलाश तो आईए आज हम भी पलाश के गुनों को जानते हैं दूद के साथ प्रती दिन एक पलाश पुषप पीस कर दूद में मिला के गर्वती माता को पिलाईए तो इससे बल विर्यवान संतान की प्राप्ती होती है यानि कि संतान मजबूत होता है यदि किसी कारण से आपका अंडकोश बढ़ ग अगर किसी महिला को गर्व धारन करते हैं अगर गाई के दूद में पलाश के कुमल पत्ते पीस कर पिलाया जाए तो शक्ति साली और पहलवान बालक पैदा होता है पलाश के बीजों को मातर लेप करने से महिलाएं अंचाहे गर्व से बच सकते हैं यदि पेशाब में जलन ह कर्व रही हो या पेशाब रुक कर हो रहा हो तो पलाश के फूलों का एक चमच रस निचोड़ कर दिन में तीन बार लिजेे आपको लाव होगा यानि कि पेशाब जो रुक-रुक कर आ रहा होता है वो ठीक हो जाएगा बवासीर के मरीजों को पलाश के पत्तों का साग चाहिए इसका ध्यान रखें बुखार में शरीर बहुत तेज दहक रहा हो, तो पलाश के पत्तों का रस लगा लिजिए शरीर पर 15 मिनट में सारी जलन खत्म हो जाती है। बुखार में अगर शरीर बहुत तेज दहक रहा हो तो पलाश के पत्तों का रस लगा लीजिए शरीर पर 15 मिनिट के लिए आपको लगाना होगा इसके बाद आपका बुखार खत्म हो जाएगा जो घाव भर नहीं रहा हो उस पर पलाश की गोंद का बारी चून छिड़क फिर देखिए घाव कैसे भर जाता है फील पाउं या हाथी पाउं में पलाश की जड़ के रस में सर्सूं का तेल मिला कर रख लीजिए बराबर मात्रा में और फिर सुबह शाम दो दो चमच पीजिए आपको लाव होगा यदि आपको नेत्रों की जोती बढ़ानी है तो प पलाश के फूलों का रस निकाल कर उसमें शहद मिला लीजिए और आँखों में काजल की तरह लगा कर सोया कीजिए अगर रात में दिखाई न देता हो तो पलाश की जड़ का अर्क आँखों में लगाईए लाप होगा आपको लोगों में होने वाली नपुन सकता की चिकित शरीर में अंदर कहीं गाठ उभर आई हो तो इसके पत्तों को गर्म करके बांधिये या उनकी चटनी पीश कर गर्म करके उस स्थान पर लेप कीजिए गाठ खत्म हो जाएगी इसके बीजों को निम्बू के रस में पीश कर लगाने से दाद घाज खुजली में आराम मिलता है इसी पलाश से एक ऐसा रसायन भी बनाया जाता है जिसे अगर खाया जाए तो बुढ़ापा और रोग आसपास नहीं आ सकते हैं इसके पत्तों से बनी पतलों पर भोजन करने से चांदी के पात्र में किये गए भोजन के समान लाप प्राप्त होता है पहले लोग शादी ब्याह और अन्य संसकार में पतल और दोने पलाश का ही बनाया करते थे या मंगवाया करते थे आज की अपेक्षा ज्यादा स्वस्थ रहते थे इसलिए वो लोग इसका गोंद हड्यों को मजबूत बनाता है पलाश का एक से तीन ग्राम गोंद मिश्री युक्त दूध अथ पत्वा आउले के रस के साथ लेने से बल एवंवीर्य की वृद्ध होती है तथा अस्थियां मजबूत बनती हैं और शरीर पुष्ट होता है वसंत रीतु में पलाश फूलों से लद जाता है इन फूलों को पानी में उबाल कर केसरी रंग बनाएं यह रंग पानी में मिला करस्नान करने से आने वाली ग्रिश में रितु की तपन से रक्षा होती है तथा कई प्रकार के चर्म रोग भी दूर हो जाते हैं महिलाओं के मासिक धर्म में अथवा पेशाब में रुकावट हो तो फूलों को उबाल कर पुल्टिस बना के पेंदू पर बांधें अंड की सूजन भी इस पुल्टिस से ठीक होती है रतोंधी की प्रारंभिक अवस्था में फूलों का रस आंखों में डालने से लाव होता है आख आने पर फूलों के रस में शुद्ध शहद मिलाकर आंखों में लगाई ये लाव होगा पलाश के बीजों में पहला सोनी नामक तत किन दिन तक दें चोथे दिन सुबह 10-15 मिली लिटर अरंडी का तेल गर्म दूद में मिलाकर पिलाएं इससे पेट की क्रीमी बाहर निकल जाएगी पलाश बीज चून को निम्बू के रस में मिलाकर दाद पर लगाने से दाद मिट जाता है पलाश के बीज और मदार के दू मार्ग अथवा योनी द्वारा रक्त स्त्राव होता हो तो छाल का काढ़ा 50 मिली लिटर बनाकर ठंधा होने पर मिश्री मिलाके पिलाएं इसे इन्हीं गुणों के कारण ब्रह्मा विरिक्ष कहना उचीत है तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि पलाश हमारे लिए कितना ला करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों